अजी वोस्तों गूट मॉर्निंग आज देखें लाएं एक टाटा पंच लाएं फ्योर मोडल है और इसे अपड़ेट करने जा रहे हैं तो आईए पटापट दिखाते हैं क्या काम करने जा रहे हैं पहले देखें में से इस सम अपड़ेट होने जा रहा है ब्लॉक्बस्तर सीरीज काम लगाने जा रहे हैं 4GB RAM है और 128GB ROM है वायलेस एंडर डॉट और एप्पल कारपले भी एक काम करता है प्लस DVR भी है यहां आगे पीछे दो ही कैमरा दिया हुआ हुआ एच्दी कैमरा और यह यह पर काम करता है यह आपका component speaker हो गया और इसफीकर हो गया और बोरी सिरीज लगने गारी है component आपका पूल इंटीरियर में ही है फुल ब्लैक हो गया साथ में थोड़ा सा एज ग्रेड टच पे जो की इंटीरियर इसका रहता है वाइट पोछन पूल इंटीरियर थीम पे सीट कवर होने वाला है फुल बकेट होगा और उसके बाद एक फॉग लैंप भी अपग्रेड करने जा रहे हैं यह अपकी लुमेक्स ब्रेंड की है एलेडी पे है पूरी वाइरिंग के साथ है आप देख सकते हैं यह एलेडी फॉग लैंप हो गई उसके बाद रियर गार्ड लगेगा त्रोम आइटम होगा छोटे मोटे काम और होने पर पूरा काम हो जाता है गाड़ी का तो आपके सामने पूरा इसका लेक आएंगे कि क्या आप में इंस्ट्रॉल किया और गाड़ी का परफॉमेंस किया और लुक कैसा आ रहा है तो काम हो जुका है फटवर दिए दिखाते हैं कि क्या आपने काम किया इस टाटा पंच में पहलो देदे सकते हैं स्टेरिंग रिमोट लगा है इस टेरिंग मांट आप कह सकते हैं पूरा कफला तु कफलो और प्रॉपर वर्क कर रहा है वाल्यूम देख सकते हैं आप ओर ही है और साथ में इसमें डीवी आर जो हमने Android लगाया है विट DVR लगाया है उसका भी आपको दिखाते हैं फीचर अभी देख सकते हैं DVR आउन हो रहा है यह आउन हो चुका है पहले तो front screen पे दोनों ही आ रहे हैं front और back camera जो आपको choose करना हो कर सकते हैं अभी देखिए front camera उसके बाद यह reverse camera हो गया है और एक corner में आपको red button दिख रहा होगा touch screen पे उसे आप push करेंगे तो recording भी start हो जाएगी full HD camera है इसका vision देख सकते हैं कितना बेहतरी ही ना रहा है यह front camera है और यह देखिए split screen है front और rear camera दोनों एक साथ नजर आ रहा है उसके बाद आप choose कर सकते हैं जो भी आपको choose करना है इस पे अभी इसकी positioning भी दिखाएंगे camera की कहा हमने install किया है और इसका जो configuration है वो 4GB रह में और 128 storage है तो configuration भी काफी heavy है कोई lag का issue नहीं आने वाला है performance एकदम top notch रहने वाली है और android है तो इस पे आप अपने अनूसार से जो भी आपको app use करना कर सकते हैं एक बार steering remote का function फिर से देखिए proper work कर रहा है glossy finish में steering mount डाला है हमने genuine tata का ही इस वीडियो के पहले part में भी हमने आपको दिखाया है उसके आद interior पे बात करें तो एक 70 matte हो गई neo fit का full bucket seat cover डाला है इसके भी fit and finish देख सकते हैं कितनी बेतरी नाई है तो proper fitting है interior पे हमने काम किया है black पे ash gray interior दिया गया है जिसे ice gray भी आप बोल सकते हैं और उसके बाद एक 70 matte steering wrap हो गया steering wrap के भी finishing देख सकते हैं कितनी बेतरी नाई है पीछे seat की भी fitting देखिए कहीं आपको कोई wrinkle नहीं नजर आने वाला है proper fitment होई है प्लस 70 matte की भी fitting देखिए पीछे पूरी edge to edge cover कर रही है तो एक अगर आप bucket seat लगवा रहे हैं और 70 matte लगवा लेते हैं एक premium look आ जाता है गाड़ी में fit and finish देख सकते हैं headdress के भी fitting देखिए कहीं कोई wrinkles नहीं है उसके बाद exterior में थोड़ा सा chrome work हुआ है एक roof rail हो गया spoiler spoiler की भी finishing देखिए साथ में एक sharfin area लगा है एक लोटेक्स का rear guard डाला गया है जो कि बहुत ही मजबूत होता है तो देख सकते हैं कितना premium लुकार है इसका chrome work हुआ है देख सकते हैं आप quarter पे हो गया आपका एक roof rail हो गई door visor हो गया handle chrome co driver seat की आप fitting देख सकते हैं seat cover की और साथ में एक 70 mat android की fitting देखिए कितनी खुब आई है steering mount proper work करता हुआ देख सकते हैं proper work कर रहा है एक दम front में एक LED fog lamp डाली है वो भी हम दिखाते हैं देख सकते हैं एक LED fog lamp डाली गई है lumix brand की fog lamp पे तो यह काम हमने किया था टाटा पंच में और उमीद है कि आपको पसंद आया होगा और जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में इंस्टाग्राम पे भी हमारा पेज है उसे भी आप फॉलो करें रोयल कार के रवानरसी के नाम से जल्दी मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक यू कुछ कुछ